नमस्कार सातियों, नमस्कार विध्यार्तियों, हमने questions की एक नई series चालू की थी, मैंने जो board ने model paper जो चालू किये हैं, उनकी series स्टार्ट की थी, जिसके अंदर मैंने आपको जो part A बनता है, उससे related questions करा दिये थे, और इसी questions की series को आगे बढ़ाते हुए, आज हम अगले part की स्टार्फ जाएंगे, यह वाले questions हमने कर लिये थे, यह वाला भी कर लिया था, यह वाला भी कर लिया था, एक बार देख लेते हमने कहां तक कर लिया था, हमने question number 16 तक 17 भी हो गया था, 18 भी हो गया था, 19, 20, आज part 2 चालू करेंगे, आज हम part 2 स्टार्ट करेंगे, part A हमने कर लिया था, थोड़ा सा मैं by language में बोलूँगा, दौनों language में बोलूँगा, जिससे students को फाइदा हो, question यह है कि जो sodium sulfate है, उसकी आपको molar चालकता ग्याद करनी है, उसकी अनन्त तनूता पर molar चालकता ग्याद करनी है, आपको calculate करना है molar conductivity, infinite dilutions पर, आपको sodium sulfate की molar चालकता ग्याद करनी है, आपको जो धनायन है, उसकी अनन्त तनूता पर molar चालकता 50.1 cm2 mol inverse 1 दे रखी है, और sulfate ion की भी आपको चालकता दी हुई है, 160 cm2 mol inverse 1, जब भी ऐसा question आए, इस तरह के questions आने की संभावना पूरी पूरी रहेगी, मुझसे अगर अनन्त तनूता पर कहा जाए, मुझसे कहा जाए कि आपको अनन्त तनूता पर molar चालकता ग्याद करनी है, तो मैं क्या कहूंगा, धनाइन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता प्लस रिनाइन की अनंत तनुता पर मोलर चालकता साथ ही साथ इनको मल्टिप्लाई किया जाएगा धनाइन की संख्या से और साथ ही साथ किस से रिनाइन की संख्या से अगर आपसे कहा जाए सोडियम सलफेट की अनन तनुता पर मोलर चालकता ज्यात कीज़े यहां अगर आप देखेंगे तो जो सोडियम सलफेट है जब यह पानी के अंदर डिसोसियेट होगा तो आपको दो आइन सोडियम के देगा और एक आइन आपको किसका मिलेगा सलफेट का मिलेगा आपको पता है सोडियम सलफेट को पानी में डालने पर दो आइन सोडियम के मिलेगे और एक आयन सलफेट का मिलेगा number of cation धनायन की जो संख्या होगी वो दो होगी दो मुझे sodium मिलेंगे और साथ ही साथ मुझे जो sodium आयन है उसकी अनन्त तनुता पर जो मुझे molar चालकता दे रखी है वो दे रखी है 50.1 प्लस इसी तरीके से यहां मुझे केवल एक ही एनायन मिलेगा एक ही रिनायन मिलेगा वो मिलेगा सलफेट और उसकी जो चालकता है वो मुझे कितनी दे रखी है 160 अब मैं इसको कैलकुलेट करूँगा तो यह हो जाएगा 100.2 प्लस 160 आप इसको कैलकुलेट करेंगे तो आंसर आएगा 260.2 यूनिट्स जो बनेगी वो बनेगी सीमेंस सेंटीमेटर स्कॉाइप मोल इनवर्स ध्यान रखें इस तरह के कोश्चन्स आने के पूरी संभावना है एक बार मैं इंग्लिश मीडियम वाले स्टुनेंट्स को बता देता हूँ यह हम उससे पूछा जा रहा है कि आपको मोलर कंडेक्टिविटी कैलकुलेट करनी है इनफाइन डेलुशन पर मोलर कंडेक्टिविटी कैलकुलेट करनी है सोडियम आयन की आपको मोलर कंडेक्टिविटी दे रखी है सलफेट आयन की आपको conductivity दे रखी है units का ध्यान रखें cement cm2 mole inverse 1 cement cm2 mole inverse 1 तो अनंत तनूता पर मुझे molar चालकता निकालनी है sodium sulfate की तो formula है इसके धनायन की चालकता प्लस रिनायन की चालकता साथ ही साथ उसको multiply करना पड़ेगा number of cation कितने है धनायन की संक्या कितनी है और साथी साथ रिनायन की संक्या कितनी है इसी लिए जो इसका अंसर है वो कितना जाएगा 260.2 cm2 mole inverse 1 कौलराउस के नियम से एक question है कौलराउस का नियम सब को पता है कौलराउस क्या कहता है जो अनंत तनूता की इस्तिती होती है उस पर वैदुत अब घट्टे 100% व्योजित हो जाता है एक आयन दूसरे आयन से पून रूप से स्वतंतर हो जाता है और वैदुत चालक्ता के अंदर प्रतेक आयन की क्या होती है सहभागिता होती है ये चीज क्या कहलाता है कॉलरा उसका नियम कहलाता है नेक्स्ट कोश्चन, आपसे पूछा गया 298 Kelvin टेंपरेचर दे रखा है, Potential Chloride का Solution है, उसकी विसेश चालकता आपको दे रखी है, 0.0129 सीमेंस सेंटीमीटर इनवर्स वर, और आपसे पूछ रहा है, मोलर चालकता की क्या कीजे, गर्णा कीजे, सबसे पहले एक बार हिंदी में यह है, इंग्लिश में यहाँ पर मैं आपको बता दू, Temperature 298 Kelvin है, मुझे जो Potential Chloride Solution है, उसकी Conductivity 0.10 molar दे रखी है, साथ ही साथ जो मुझे Specific Conductivity है, Specific Conductance है या जो Conductivity है, वो 0.0129 दे रखी है, और मुझे कहा गया है, आपको molar conductivity क्या करनी है, calculate करनी है, अब आप सब को पता है, molar चालकता का मतलब क्या है, molar चालकता का मतलब यह है, कि मैंने एक mol प्रधार्ट लिया, और उसको पानी में गोल कर VML Solution मना लिया, तो VML Willian, जिसमें वैदोत अब गट्टे का एक mol गुला हो, उसके कारण जो चालकता उत्पन होती है, उसी चालकता को हम क्या कहते है, molar चालकता, और molar चालकता निकालने का जो formula है, वो आपको याज़ होना चीए, molar चालकता निकालने का formula, kappa into 1000 upon molarty होता है, kappa into 1000 upon concentration या क्या होती है, molarty होती है, ध्यान रखें, ये भी molar चालकता है, और कोल राउस के नियम में भी वो आनंत तनूता पर molar चालकता है, बस फर्क या है कि जो आनंत तनूता होती है, उस से में concentration 0 होती है, लेकिन यहाँ पर मुझे क्या कह रहा है, molar चालकता निकालनी है, molar चालकता निकालने का formula, kappa into 1000 upon जो भी question के अंदर concentration दे रखी है, molar ता में वो लगानी है, तो यहाँ अगर आप kappa की value देखेंगे, तो kappa की value मुझे दे रखी है, 0.0129 into 1000, और साथ ही साथ, जो potassium chloride का जो willion है, उसकी जो concentration मुझे दे रखी है, वो 0.10 है, इसको calculate कर लेंगे, और जो unit जो भी आएगी, cm2, mole inverse 1, इसकी क्या आएगी, unit आएगी, क्योंकि molar चालकता की, जो units है, वो यही होती है, cm2, mole inverse 1, ठीक है, next question, 23 के अंदर part first देखे, आप से कहा गया, methyl chloride है, उसकी reaction हमें silver cyanide से करानी है, product X बनता है, साथ में AGCL बनता है, मुझे यहाँ यह पूछा जा रहा है, कि जो X बनेगा, उसका IUPAC name बताना है, एक आपको equation दे रखी है, board का जो question number 23 है, उसका part first देखे, निमलिखे समीकरण में, योगिक X की आपको पहचान करके, IUPAC name बताना है, यह आपको पता है, methyl chloride है, इसकी reaction silver cyanide से है, अगर potassium cyanide से होती, तब तो alkyl cyanide बनता है, लेकिन silver cyanide आपको पता है, सह स्योज़क compound है, फाजांस का यहाँ नियम लगता है, दनायन रिनायन को बहुत ज़्यादा धुरुवित करता है, उसके कारण इसके अंदर सह स्योज़क लच्छन उत्पन हो जाते है, आप कहेंगे, अगर यहाँ potassium cyanide होता, तब तो CS3CN बनता, लेकिन यहाँ पर मेरी reaction, silver cyanide से है, तो मैं कहूंगा, methyl chloride की reaction, अगर silver cyanide से कराई जाए, तो आपको पता होगा, इस समय जो product बनता है, वो बनता है methyl isocyanide, CS3NC methyl isocyanide बनता है, methyl isocyanide बनता है, और साथी साथ क्या बनता है, AGCL बनता है, हमसे यही पूछा है उसने, कि जो X है वो क्या है, आप कहोगे, X-methyl isocyanide है, लेकिन यहां हमसे उसका IUPAC नेम पूछा है, तो मैं आपको बता दू, IUPAC isocyanide को कारबिल एमीन कहती है, तो IUPAC नेम बना, इसको बोला methyl, इसको बोला कारबिल एमीन, नाम बना methyl कारबिल एमीन, जो isocyanide है, उसी को IUPAC system के अंदर कारबिल एमीन कहा जाता है, तो आप बोर्ड पे लिखेंगे, इसका जो IUPAC नेम है, वो methyl कारबिल एमीन है, तो IUPAC नेम, यह methyl, इस चीज़ को कहा कारबिल एमीन, सुना भी होगा कारबिल एमीन परिक्षर, आईसोसाइनाइड को कारबिल एमीन कहते हैं, इसी लिए इसका IUPAC नेम मना, मैथिल कारबिल एमीन, इसका IUPAC नेम होगा, तो फस्ट वाले का जो आंसर है, आप यह कहोगे, कि यहाँ पर जो X है, वो CS3NC है, मैथिल आईसोसाइनाइड है, और आजकल जो IUPAC सिस्टम है, उसके अंदर इसको मैथिल, इसको कारबिल एमीन कहते हैं, तो IUPAC नेम में इसका मैथिल कारबिल एमीन है, उमीद करता हूँ, कोशन नमबर 23 का फस्ट पार्ट आपको समझ माया होगा, अब कोशन नमबर 2 है, मैथिल क्लोराइड का कक्षक आरेक चित्र बनाईए, यहां आपको क्या करना है, मैथिल जो क्लोराइड है, उसका आपको क्या करना है, मॉलिकुलर और्बिटल्स बताना है, आपको कक्षक आरेक बनाना है, क्या मतलब है, एक बार मैं आपको बताता हूँ मैथिल ख्लोराइट आप ध्यान से देखें ये कार्बन इसके साथ तीन तो हाइड्रोजन जुड़े हुए है और एक आपको पता है क्लोरीन जुड़ा हुआ है अपर इसको ऐसे कर लेते हैं पर बापिस ध्यान से देखें कार्बन के साथ मैंने तीन तो हाइड्रोजन जुड़ दिये और एक क्या जुड़ा जुड़ी अब आपको पता है ये कार्बन चारो तरफ से एकल बंद से जुड़ा हुआ है इसलिए इस कार्बन पर जो संक्रण होगा वो कौन सा होगा SP3 और जो ये बॉन्ड बनते हैं ये अतीवियापन से बनते हैं ये बॉन्ड अतीवियापन से बनते हैं बॉन्ड फॉर्म बाय ओवरलेपिंग अतीवियापन से बनेंगे तो आपको पता है इस कार्बन पर SP3 संक्रण है और कारबन पर SP3 संक्रण होने के कारण जो इसकी जामिती है वो कैसी होगी चतुषफल की है मैंने चतुषफल की है बना दिया बाई मैथिल क्लोराइड का कक्षा कारेक बनाना है आपको पता है ये कारबन चार तरफ से सिंगल बॉंड से बंदा हुआ है इसलिए इस कारबन पर संक्रण SP3 SP3 की आपको जामिती पता है चतुषफल की है ये वाला जो बॉंड बना है ये वाला जो बॉंड बना है ओवरलेपिंग से बना है इस कारबन का SP3 और हाइड्रोजन का S कक्षक उसने आपस में ओवरलेपिंग की इसका SP3 इसका S कक्षक उसने overlapping की जिसके परिणाम शुरूप यहां पर carbon और hydrogen के बीच में sigma bond बना अब ये carbon और ये chlorine आपको पता है अती व्यापन में वही पर्मानविक कक्षक भाग लेते हैं जो अर्ध पूरित होते हैं और chlorine के अंदर जो पी कक्षक है वो अर्ध पूरित है और पी कक्षक की आकरती आपक कहोगे SP3S इसका जो टाइप है वो भी SP3S है लेकिन ये वाली जो overlapping है आप कहोगे ये वाली जो overlapping है ये SP3 क्या है P है तो आप methyl chloride का कक्षक आरेक चित्र इस तरह से बनाएंगे सबसे पहले carbon पर SP3 संकरण दिखाते हुए जामिती चतुषफल की है तीन जो overlapping बताओगे वो S कक चक की आकरती गोलाकार है और इसके साथ जो बताई जाएगी उसकी आकरती कैसी बताई जाएगी डंबल कार नेक्स्ट कोशन ये आप से जो लास्ट वाला चैप्टर है उसके अंदर कोशन पूछा गया है कि जो 3-0 है और erythro root है उसमें आपको अंतर बताना है डिफरेंस बताना है 3-0 और erythro root में क्या है तो मैं आपको एक बार बता दूँ ये वाला कार्बन की रेल है ये वाला कार्बन की रेल है अगर मैं इसको दरपड़ में देखूँगा तो मुझे इस तरह से दिखाई देगा ये जो फॉर्म है ये वाली जो फॉर्म है ये और erythro ये जो फॉर्म है ये और erythro है दो चीजे हैं एक एरित्त्रो होता है और एक ख्रियो होता है देखें क्या दिख रहा है ये दो किरेल कार्बन है ये भी किरेल कार्बन और ये भी किरेल कार्बन ये जो दो किरेल कार्बन है इसके अंदर अगर आप देखेंगे तो जो समान समू है उनकी समान दिशा समान समू समान दिशा समान समू समान दिशा आप ये कहेंगे कि जो ये किरेल कार्बन है ये जो दो किरेल कार्बन है इनमें उपस्तित जो ये दो किरेल कार्बन है इनसे जुड़े जो समान समू है अगर उनकी दिशा एक हो तो उस form को तो erythro कहा जाता है लेकिन क्ट्रेल कार्बन से जुड़ने वाले जो दो समान समू है अगर उनकी दिशा विप्रीथ हो तो वो चीज आपस में क्या कहलाती है थ्रियो कहलाती है आप definition में ऐसे कहोगे क्ट्रेल कार्बन से जुड़ने वाले क्रेल कार्बन से जुडने वाले आप ये कहोगे क्रेल कार्बन है दो क्रेल कार्बन से जुडने वाले दो समान समू अगर समान दिशा में हो तब तो हम उनको क्या कहते हैं एरित्रो कहते हैं लेकिन अगर ये विप्रीत दिशा में होते तो उन्हें क्या कहा जाता थ्रियो कहा दो किरेल कार्बन इन से ये समान समू जुड़े हुए हैं अब इन समान समू की इस्तिती देखें समान समू एक दिशा में है या विपरीत दिशा में है विपरीत दिशा में है तो इसे हम क्या कहेंगे त्रियों कहेंगे, हम कहेंगे कि जो किरेल कार्वन से जुड़ने वाले जो समान समू है, अगर उनकी दिशा विप्रीत होती है, तो वो चीज त्रियों कहलाती है, और यदि उनकी दिशा सेम होती है, तो वो चीज क्या कहलाता है, एरित्रों कहलाता है, लेक्स्ट कुशन, ये आले कुश्चन आएंगे कि या तो यह करें या यह करें आपसे यह पूछा गया है मास प्रसेंटेज को डिफाइन करना है द्रवेमान प्रतीशत को परिभाशित करना है और साथ ही साथ इसे ज्यात करने का क्या लिखना है सूत्र लिखना है पहला कुश्चन अब आपको पता है द्रवेमान प्रतीषत क्या होता है percentage weight by weight percentage weight by weight हमेशा उपर ज्यान रखे ऊपर तो विले आता है अंस में और हर में विल्यान आता है तो प्रसेंटेज weight by weight को निकालने का फॉर्मुला अभी मैं बता रहूं विले का भार ग्राम में बटे विलियन का भार ग्राम में इंटू 100 यह परसेंटेज वेट वाई वेट का निकालने का फॉर्मुला होता है अब हमसे द्रव्यमान प्रतिशक्ता की परिवाशा की पूछी गई है परसेंटेज वेट वाई वेट की परिवाशा पूछी गई है यह सांदरता को व्यक्त करने का एक तरीका है तो सबसे पहले हमेशा एक बात के लियर ध्यान रखे कि सांदरता के अंदर हम ये बताते हैं कि विलियन में विले की कितनी मात्रा है सांदरता का मतलब यह होता है कि जो आपने विलियन बनाया है उसके अंदर विले की क्या मात्रा है जब भी percentage आ जाए तो समझ लें answer question के अंदर जब भी percentage आ जाए तो percentage का मतलब 100 से होता है इसका मतलब यह है कि आपने 100 gram billion बनाया है द्रवेमान प्रतिशक्ता को कैसे परिवाशित करेंगे हम कहेंगे कि यह जो billion है वो 100 gram है क्योंकि percentage का मतलब ही 100 से होता है कि 100 gram billion के अंदर जो विले की उपस्तित जो gram में मात्रा है वही चीज क्या कहलाती है द्रवेमान प्रतिशक्ता क्यलाती है आप कहेंगे यही जीज मास प्रसेंटेज कहलाता है हम कहेंगे कि एक हमने 100 ग्राम का विलियन बनाया उसके अंदर विले की जो मात्रा उपस्तित है वही चीज क्या कहलाती है द्रवेमान प्रतीशत कहलाता है प्रसेंटेज वेट बाई वेट अंस में विले आएगा नीचे विलियन आएगा विले की मात्रा ग्राम में बटे विले का भार ग्राम में या विले की मात्रा ग्राम में इसको और अच्छी तरह से अपने ऐसे लेकिन तो ज्याद अच्छा आएगा विले की मात्रा ग्राम में बटे विलियन का भार ग्राम में इन्टू 100 ये चीज क्या कहलाती है, percentage weight by weight. Question number 2 हमसे पूछा गया, example of ideal solution, आपको others billion के कोई दो उधारन बताने है, तो हम क्या कहेंगे, मेरे यह साब से definition बापिस सुन ले, 100 ग्राम का हमने billion बनाया, उसके अंदर विले की जो ग्राम में मात्रा है, वो चीज मास परसेंटेज या द्रवेमान प्रतिशत्ता कहलाती है, विले की मात्रा या विले का भार ग्राम में, बटे विलेन का भार ग्राम में, इन्टू क्या करेंगे, 100. सेकेंड चीज हमसे पूछा गया, others billion के कोई दो उधारन बताईए, आपको पता है, example of ideal solution बताना है, others billion की सीधी सी परिवाशा यह है, विले और विलायक आपको लगेंगे कि दोनों एक ही परिवार के हैं, जैसे क्या मतलब है, others billion का पहला example में बात करूँ, मैं कहूँगा normal hexane, plus normal heptane, यानि आपने विलेन बनाया, जिसमें एक विले है, एक विलायक है, तो hexane और heptane का जो विलेन होता है, वो others billion है, hexane भी alken है, heptane भी alken है, दोनों अगर alken, alken है आपको दिख रहे हैं, तो ये विलेन क्या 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 आएगा, others billion क्या आएगा, आप बना सकते हैं, अथेनोल आपने काम में ले लिया, साथ में आपने एथेनोल काम में ले लिया, अधेनोल और एथेनोल कु मिलाया, तो जो विलेन बनेगा, वो भी विलेन क्या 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 आएगा, ये भी alken है, ये भी alkohol है, others billion है, एक सीसरा एक्जामपल और अपने दिमाग में रख ले बैंजीन, बैंजीन हाइड्रोकार्बन है, साथ में टॉलूइन, बैंजीन और साथ में क्या है टॉलूइन, ये विलियन क्या क्या लाते है, आदर्स विलियन क्या लाते है, बैंजीन प्लस टॉलूइन का बना विलियन, अगला question हमसे आयतन प्रतिशत्ता पूछी गई है उसको परिभाशित करना है अत्वा में और साथी साथ इसे ग्याद करने का आपको क्या लिखना है सूत्र तो आयतन प्रतिशत्ता का मतलब है percentage volume by volume उपर आप कहोगे विले का आयतन मैंने आपको कहा वी का मतलब volume किसका आयतन लिखोगे अंस में विले का विले का आयतन ml में बटे विलियन का आयतन ml में into 100 यह percentage percentage आयतन प्रतिशत्ता है इसी चीज को मैंने कहा जब भी आयतन प्रतिशत्ता प्रतिशत्ता का मतलब मैंने क्या किया एक विलियन बनाया जो 100 ml का है याने कि आयतन प्रतिशत्ता की बात तब करते हैं जब विले और विलायक दोनों लिक्विड फॉर्म में हो विले भी द्रव है विलायक भी द्रव है और solution लिक्विड फॉर्म में है हम कहेंगे 100 ml जो विलियन है 100 मैंने कहा percentage का मतलब भी 100 जैसे percentage weight by weight में आपने कहा था 100 gram विलियन यहां कहेंगे कि 100 ml विलियन में 100 ml विलियन में 100 ml विलियन में उपस्तित विले का ml में आयतन क्या कहलाता है percentage volume by volume या आयतन प्रतिशत्ता कहलाती है आप कहोगे 100 ml का जो मेरा विलियन है 100 ml का जो मैंने विलियन है विले और विलायक दोनों मिलाकर जो 100 ml का विलियन मनाया है कि 100 ml के विलियन में विले का ml में जो उपस्तित आयतन है वही चीज क्या कहलाती है परसेंटेज वॉल्यम बाई वॉल्यम क्यालाता है सेकंड कोश्चान हम से पूछा गया अनादर्स विलियन के उधारन दीजिए तो अनादर्स विलियन में आपको सीधी सी बात है दोनों विले और विलायक आपको अलग दिखेंगे जैसे हम कह सकते हैं सीअल और साथ में हमने ले लिया वाटर दोनों अलग अलग हैं सी यह और वाटर आप ले सकते हो ख्लोरो फॉर्म और एसीटों और एसीटों यह अनाइडियल सॉलिशन है नोन आइडियल सॉलिशन है SCL प्लस पानी, प्लोरोफॉर्म प्लस एसीटोन, ये अनाधर स्वीलियन के उधार है अगला आप से पूछा गया, कैलकोजन समून का सामाने इलेक्ट्रोनिक विन्यास लिखिए एपसम लवण का रसाइनिक सुतर लिखिए, कोश्चन नमबर एक सबसे पहले आपको ये पता होना चीए कि कैलकोजन परिवार कौन सा है कैलकोजन या चालकोजन परिवार हम ऑक्सीजन परिवार को कहते है कैलकोजन या चालकोजन परिवार ऑक्सीजन परिवार को कहते है उसका रीजन ये है कि जादतर जो हमें मैटल्स मिलती है या ज़ादातर जो हमें धातव मिलती है वो Oxide या Sulfide रूप में मिलती है यही कारण है कि इन्हें क्या कहा जाता है Calcosons कहा जाता है आप कहोगे Calcoson या चालकोजन इसी लihat कहते हैं कि ज़ादातर प्रकर्ती में जो धातव मिलती हैं वो हमें Oxide या सलफाइड रूप में मिलती हैं इसी लिए इनको कैलकोजन केते हैं और oxygen परिवार जो है वो कैलकोजन परिवार है और आपको पता है इसका जो सामाने electronic विन्यास है वो क्या होता है Ns2, Np4 होता है अब आप सोच भी सकते हैं कैसे क्योंकि आपको पता है Oxygen का परमानुक्रमांक 8 विन्यास होता है 1s2, 2s2 और क्या होता है 2p4 सबसे बड़ी संख्या को मैंने Ns3 प्रेजेंट कर दिया Ns2, Np4 याने भायतम कोश में कित्ते electron होते हैं 6 electron होते हैं यह इसका सामाने electronic विन्यास है आप से Epsom लवन पूछा गया है तो जो Magnesium Sulfate MgSO4.7s2 MgSO4.7s2 इसी चीज को बोला जाता है Epsom लवन यह तो Epsom लवन है और ध्यान रखें Magnesium का Sulfate तो Epsom लवन है लेकिन Calcium का Julfate होता है वो Gypsom लवन है MgSO4.7s2 Epsom लवन है CSO4.2s2 यह आपका Gypsom है यह आपका Question No.26 का First Part है Next Second Part की अगर हम बात करें Second Part के अंदर आप से कहा इस Equation को आपको पूरा करना है Ammonia की Reaction Chlorine के साथ है और यहां भी Ammonia की Reaction Chlorine के साथ है बस फर्क क्या है अगर उपर वाली Reaction में देखोगे तो Ammonia आधिक्यम है नीचे वाली Reaction में देखोगे तो Chlorine आधिक्यम है जब Ammonia आधिक्यम होता है तो उस समय हमेशा ध्यान रखे बनता है Ammonium Chloride और साथ में बनती है Nitrogen Gas Ammonium Chloride और साथ में कौन सी Gas बनती है Nitrogen Gas अगर हम इसको Balance करें तो यहाँ 6 आजाएगा क्योंकि देख लो अपने पास 6 Chlorine है तो 6 Chlorine हो गए Nitrogen 8 है तो 6 Nitrogen और 2 Nitrogen यह तो 8 होंगे तो ध्यान रखें जब Ammonia आधिक्यम होता है तब Ammonium Chloride और साथ में Nitrogen Gas बनती है लेकिन जब Chlorine आधिक्यम होता है तो बनता है NCl3 और साथ में 3SCl यह 3 Hydrogen 3Cl के साथ जुड़कर 3Cl और 3 इसके साथ Nitrogen Trichloride और साथ में क्या बनते है SCl बनता है तो ध्यान रखें यह एक्वेशन Ammonia की reaction क्लोरीन के साथ दो तरीके से होगी जब Ammonia आधिक्यम होगा तो नौसादर Ammonium Chloride और साथ में Nitrogen बनेगा लेकिन जब क्लोरीन आधिक्यम होता है तो Nitrogen का Trichloride और साथ में क्या बनता है SCl बनता है अत्वा में कुशन है दूसरा वो यह P-Block से related है होना ची हेलोजन का मतलब होता है लवण बनाने वाले अब आपको पता है जैसे सोडियम की reaction क्लोरीन से कराए तो सोडियम क्लोराइड लवण बनता है तो हेलोजन का मतलब होता है लवण बनाने वाले और लवण बनाने वाले जो ग्रूप होता है वो है वर्ग संक्या 17 वर्ग संक्या 17 जो है इसको हेलोजन परिवार कहते हैं जिसमें फ्लोरीन, क्लोरीन, डॉमीन, आयोडीन आते हैं और आपको पता है इनका जो सामन एलेक्टोनिक विन्यास है वो क्या होता है NS2NP5 साथ में हमसे पूछा गया है cryolite, cryolite जो है उसका formula होता है N3ALF6 इस चीज़ को हम क्या कहते है cryolite कहते है N3ALF6 को क्या कहा जाता है cryolite कहा जाता है N3ALF6 आपका क्या कहलाता है cryolite कहलाता है अगला अथवा में साथ में दिया है निमने chemical reactions को पूरा करे कॉपर की रियक्षन नाइट्रीक एसिट से कराई है तो देखे होता क्या है नाइट्रीक एकसिड ऑक्सिडाइजिंग एजेंट है कॉपर के अंदर जब हम नाइट्रीक एसिड मिलाते हैं तो प्रोडेक्ट क्या बनेगा यह इस बात पर निर्भर करता है आपने डैलूट ना प्रोडेक्र एसिड से कराते हैं तो दौनों में ही बनता है कॉपर नाइट्रीक एक्षिप साथ में बनेगा water और साथ में यहाँ पर जो बनता है वो बनता है nitrogen monoxide याने copper की reaction copper में जब हम तनू H3 मिलाते है तो बनता है एक तो copper nitrate बनता है, साथ में क्या बनता है water बनता है, और साथ में क्या बनता है nitrogen monoxide बनता है, यहाँ भी 3 copper तो यहां भी 3 copper, यहां 8 hydrogen, तो यहां भी 8 hydrogen, अगर आप ध्यान से देखेंगे, तो यहां nitrogen 8 है, तो 3 दूनी 6, देखो ध्यान से, अपनी nitrogen कित्ती हो गई, यहां 8 है, तो balance करने के लिए 3 दूनी 6 होई, तो CDC बाते हैं 2 आएगा, तब जाकर अपनी कित्ती हो जाएगी, 8 हो साथ में water भी बनता, बस पर्क यह है, यहां nitrogen monoxide बनता है, यहां nitrogen dioxide बनता है, जब आप यहां concentrate अचरो, 3 ले लेंगे, balance करने के लिए आपको पता है, 2H2O लगाएंगे, तो देखें, एक copper यहां, एक copper यहां, nitrogen total कितने है, 4, तो अपने पास कित्ते हो गई, यहां nitrogen 2 हो गई, त next question, निम्लिखित IUPSC name बताने हैं, आपको complex दे रखे हैं, उनका IUPSC name बताना है, question number first, question number second, second में यहां थोड़ी सी mistake हो गई है, इस से, RPSC से, देख लेते हैं, question number first, आपको यह complex दे रखा है, FE4, यह भी थोड़ा सा, FECN6 है, यह थोड़ा mistake है, मैं बताया है, FE4, FECN6 का hold rise, यह इस तरीके से है, यहां थोड़ा सा mistake है, यह इससे जो, जो भी model paper है, उसे mistake हा जाती है, FE4, FECN6 का hold rise, जब भी इस तरह का UPSC name आए, तो आप इसके क्या करें, दो टुकडे कर ले, यह हमेशा इसके उपर जाता है, यह हमेशा इसके उपर जाता है, याने FE के पर आपको दिख रहा होगा, प्लस 3 चार्ज है, पर इस पूरे FECN6 के उपर, जो चार्ज होगा, वो माइनस 4, अब आप इनका UPSC name बता है, यह आपको FE की प्लस 3 फॉर्म है, FE की प्लस 3 फॉर्म, आपको पता है, फैरिक क्यालाईगी, यह आपको पता है, हैक्जा साइनो, क्योंकि जटल आएन जो है, वो आपका रिनाएन है, सिलिए धातु आएन के अंत में, एक्जा साइनो, फैरेट, और ऑक्सिडेशन नमबर निकालोगे, तो कितना आएगा, सेकंड आए, एक्स, माइनस 6, बराबर माइनस 4, सॉल्व करोगे, तो दो आएगा, तो IUPAC name हुआ, फैरेट, हेक्जा साइनो, फैरेट सेकंड, इसमें भी थोड़ा साइन से मिस्टेक हुई है, बनाते समय, यस तरह से है, तो ही रूट में यह यूँ होना चाहिए, अब आप सबको पता है, यहाँ च्छे लेगे हैं तो आपको होगे, हेक्जायमीन, कोबाल्ट, हेक्जायमी हेक्जायमीन, कोबाल्ट, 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 ह नमबर 2nd में आपको दे रखा है यह complex और आपसे इसकी geometry बूच रहा है geometry का diagram बनाना है नाम आप बना देंगे hexafluoro यहां cobalt नहीं बोलके cobaltate बोला जाएगा cobaltate और इस cobalt पर oxidation नमबर आपको पता है 3 आएगा x-6 बराबर-3 तो यहां एक चो cobalt है वो प्लस 3 में है आपको पता है नाम बोलेंगे hexafluoro cobaltate 3rd संकुल आयन आपको दे रखा है इसकी जामिती बनानी है तो सबसे पहले तो आप समनवई संख्या ही देख लें यहां समनवई संख्या 6 है समनवई संख्या अगर 6 है तो यहां तो संक्रण होगा sp3 d2 यह संक्रण होगा d2 sp3 क्योंकि यहां समनवई संख्या 6 है क्योंकि जब समनवई संख्या 6 है तो संक्रण SP3D2 होगा या D2 SP3 होगा क्योंकि फ्लोरो वीक लिगेंड है और वीक लिगेंड के केस में जो संकुल बनता है वो भाय कक्षक संकुल बनता है इस समय जो संक्रन निकल के आएगा वो SP3D2 आएगा साहे तो आप देख भी सकते हैं ये कोबाल्ट प्लस 3 है कोबाल्ट का 27 विन्यास होता है 3D7 4S2 प्लस 3 का मतलब 3 चलेगा ये D6 रह गया आपको पता है वीक लिगेंड है जब वीक लिगेंड है फ्लोरो तो किसी भी तरह की पेरिंग नहीं करती हुंड के नियम से 6 एलेक्ट्रोन भरेंगे D1, D2, D3, D4, D5, D6 आगे 4S खाली पड़ा है उसके आ आगे आपको पता है 4D खाने पड़ा है यहां आपको दिख रहा है कोबाल प्लस 3 की जो समन्वरी संक्या 6 है इसका मतलब कोबाल प्लस 3 को 6 खाली कत्सको पलब दिखराने है एक S कराएगा 3P और 2D इसलिए यहां पर जो संक्रण होगा वो SP3D2 होगा और SP3D2 जब संक्रण ह को फोटा है तो आप सब को पता होगा आकरती कैसी होती है है अस्ट फल होती है औक्टा हडल होती है अस्टफल यह होती है कहने का मतलब वर्गाकार द्वी पिरामिट इस तरीके से वर्गाकार याने कोबाल्ट यह रहा फ्लोरीन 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 फ्लोरो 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 पांचवा उपर थाटा नीचे समझ में आ गया होगा ब्रैकेट लगा के माइनस त्री लगा देख यह इसके स्ट्रक्चर होगा है नेक्स्ट कोश्चन अगला कोश्चन है निमलिखित कॉम्प्लेक्स का अथवा में आपको आयूपीएसी नेम बनाना है पहला चीज यह आपको दिख रहा होगा यह छोटा हो कोबाल्ट है और यह कारबोले है उसलिए केंश अधार्व कारबोनी के लगाएं возмा है इसकी संख्या इसलिए बोल दिया है क्षा कार्बोनिल मेटल है कोबाल्ट और अक्सीडेशन नंबर आपको पता है दूसरी चीज हमें कॉपर के साथ दो ग्लाइसिनेटो जोड़ रखें इसकी संख्या आपको पता है या दो है आपको होगे डाई ग्लाइसिनेटो घ्लाइसिनेटो अगला कोशन इसी का ही एक second part हो रहा है वो देखे हैं हमसे कहा गया टेट्रा क्लोरो निकलेट second है यह संकुल आयन की आपको जामिती का चित्र बनाना है ध्यान से देखें निकल एक्स चार क्लोरीन के कारण माइनस चार बीज गणती ओग माइनस दो याने निकल के उपर जो ऑक्सी करणक आएगा वो प्लस टू है यहां एनाई प्लस टू है परमाणुक्रमां का थाईस विन्यास 3D8 4S2 तो इलेक्ट्रोन चले गए डीएट विन्यास है लोरो आपको पता होना चीए वीक लिगेंड वीक लिगेंड है तो हमें क्या करना है हुंडी के नियम से बनना है इसके अंदर जो संक्रण होगा वो SP3 होगा और SP3 जब संक्रण होगा तो आपको पता है जो जामिती होगी वो इस तरीके से कैसी होगी चक्षपल की होगी यह जो पॉर्मला है यह किसका डाइग्राम है NICL 4-2 का नेक्स्ट कुश्ट रसाइनिक एक्वेशन दे रखी है और आपको यह बताना है प्रोड़ेक्ट क्या बनेगा इसमें मिस्टेक है क्योंकि सब सलता है फस्त में एक्च्वल में यह यूरिया प्रप्रेशन का मैथड है एक्स वाई पहचानना है आपको तो यह अक्च्वल में कैल्शियम साइनिमाइड है CACN2 इसकी रियक्शन पहले हम H2SO4 से कराते है कैल्शियम प्लस सल्फेट के साथ जूड़कर बना लेता है कैल्शियम सल्फेट और बनता है जो दूसरा प्रोड़क्ट बनता है वो बनता है क्वा एनस्टू सीयर कुछ ही निक्या मैंने इस सीएन को तो ऐसे की ऐसे रखा किसे जोड़ दिया बना दो सीयन तो आप दिखें यह सीयन ऐसे कैसे एक एनस्ट के साथ तो यह दो हुआ ns2 ns2 cn ns2 cn फिर जब हम ns2 cn का hydrolysis कराते हैं याने x है वो तो sinamide है ns2 cn इसको sinamide इसको बोलते है calcium sinamide इसको बोलेंगे sinamide calcium sulfate बाहर निकला remaining बचा ns2 cn इसको थोड़ा आपको ज़्यादा दिक्कत आ रही हो तो आप इसको ऐसे भी लिख सकते हैं cn tn plus h2 so4 यह तो बन गया cso4 यह बना यह बना ns2 cn और जब आप इसका hydrolysis कराते हैं तो जो sinamide group होता है इसका जब आंसिक hydrolysis कराये जाता है तो cn group amide में बदल जाता है बनता है ns2 cn s2 और आप कहेंगे urea prepare याने जो y है वो तो आपका यूरिया है और जो x है वो आपका एनस्टूसियन साइने माइड है इसका जो बापार्ट है उसको देखें बापार्ट के अंदर हमसे नाइट्रो बैंजीन मेटा डिरेक्टिंग है इसके लिए रेजोनेंटिक के स्ट्रेक्चर बनानी है आप सब ऐसे बना लेंगे नाइट्रो बैंजीन यह नाइट्रो ग्रूप नाइट्रोजन से ऑक्सियन खीचेगा पाई लेक्ट्रो तो यह पाई दर सिफ्ट होंगे यह पाई दर सिफ्ट होंगे तो यहां पॉजिटिव चार्च डबल बॉन एन ओ मैनस यह दर आएगा यह दर जाएंगे और बैंजीन रिंग पर आपको पता है लेक्ट्रो इस नहीं आटेक करता है तो इलेक्ट्रो इस नहीं और और फोर पेरा पोजीशन पर अटेक नहीं करकर मैटा पोजीशन पर अटेक करेगा वह इसलिए करेगा क्योंकि यहां पर इलेक्ट्रो डेंसिटी रहती है और फोर पेरा पोजीशन पर तो इलेक्ट्रो डेंसिटी क्या हो जाती है अनुनात के करण कम हो जाती है आगे आप लेंगे अत्वा में एथिलैमीन दिया है पोटेशन पर मैंगनेट दिया है एक्स बना रहे है फिर उसका हाइड्रोलेसिस एसिडिक मीडियम में का बना रहे है एक्स और वाई की पहचान करवा रहा है तो देखें एथिलैमीन पोटेशन पर मैंगनेट ऑक्सिडाइजिंग है जैंट है ऑक्सिकारक प्रधार्त क्या करते हैं दूसरे का ऑक्सिक्रण करते हैं इसका ऑक्सिक्रण होगा ऑक्सिक्रण का मतलब ऑक्सिजन का जोड़ना या हाइड्रोजन का निकलना तो यहां से और यहां से हाइड्रोजन न ये फिर आप इसका एसेडिक मीडियम में जब हाइड्रोलीसिस कराते हैं ये ये वाला पार्ट बनाता है और साथ में अमोनिया गैस बनती है अगा कि यह 나ig's क्व के सिनद काष्ए अलियू आर्फो पैरडिरेक्टिंग होता है इसके लिए आपको इसकी अनुनाधी सरच ना बनानी है बता गई किसे हो है कि आप सब को पटा है रोल दी जो यह लॉन पयर है लॉन पयर्था पाई पाई अन्वर्ट इन और शायोन में होता है विकलो बूट demonstrate कि भापिए लॉन पेर्पाई में अश्राइज को दोगा पाई में कभाट हो जाता है आप कह देंगे कि और थो और पैरा पोजीशन पर इलेक्ट्रोन डेंसिटी भर जाती है यही कारण है कि जो इलेक्ट्रो इस नहीं है वो और थो और पैरा पोजीशन पर क्या करेगा अटेक करेगा नेक्स्ट क्लास के अंदर हम खंड़ी डी की बात करेंगे और मैं उमीद करता हूँ आपको सर की क्लास समझ में आई होगी और आपको अगर सर की क्लास समझ में आती है तो ज़्यादा से ज़्यादा इसको लाइक करें जादा से जादा सब्सक्राइब करें और अच्छे अच्छे कमेंट्स दें जिससे सरका भी मोटिवेशन बढ़े थैंक्यू आज के लिए